जय हिंद साथियों, वी एस डिफेंस एकेडमी के चैनल पर आपका स्वागत है। और आज मैं आपको मिलवाना चाहूँगा ऐसे शख्स से जिनका ऑल ओवर एमपी में फर्स्ट रैंक है। जैसा कि आप जानते हैं मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल का रिजल्ट आ चुका है और उसके अंदर 6000 पोस्ट थी टोटल ना, 6000 पोस्टें थी और 6000 पोस्ट में हमारे बीच जो मौजूद है अंकुर अंकुर शर्मा, इन्होंने फर्स्ट रैंक लगाई है। और आपको बता दूं कि भूतपूर्व सैनिक है और भूतपूर्व सैनिक का ये कमाल देखकर पूरा देश ही अचंभित हो जाएगा, क्योंकि 15-16 साल की नौकरी आपकी टफ नौकरी, टफ ड्यूटी होती है, उसके साथ बिजी शेड्यूल होता है। फिर इन्होंने किस तरह से पढ़ाई को मेंटेन किया और जो बच्चे घर में रहकर फुल टाइम कोचिंग पढ़कर तैयारी करते हैं लगातार बिना रुकावट के, क्योंकि इनकी 10 12 15 साल तो एजुकेशन भी ब्रेक हो जाती है, ड्यूटी में इनका फुल टाइम टाइम बीतता है, लेकिन इन्होंने अपनी एजुकेशन को मेंटेन किया, अपनी पढ़ाई को मेंटेन किया और आपके सामने मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल ने फर्स्ट रैंक लगाई। बहुत टफ एग्जाम होती है मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की, जैसा आपको पता है कि मैथ्स रीजनिंग उसके अंदर उसका वेटेज होता है, सिलेबस जो होता है उसका भी पता नहीं होता कहाँ से क्या पूछ ले, वो जीके में इतना टफ पूछता है। और अंकुर साथ ही बहुत सारे जो एग्ज़ाम से 4 से 5 एग्ज़ाम पास करके बैठे, क्लियर करके बैठे हैं। तो मैं चाहूँगा एक एक एग्ज़ाम के बारे में बताएंगे आपको, इन कितने नंबर है, नॉर्मलाइजेशन में कितने नंबर हुए इनके और अभी कितने नंबर है, कौन कौन सी एग्ज़ाम अपने पास की। तो मैं अंकुर से सारी बातें जानना चाहूँगा, क्योंकि अंकुर आपका इंटरव्यू देखकर बहुत सारे लोगों की आंखें खुल जाएगी कि आ, किस तरह एक भूतपूर्व सैनिक तैयारी कर सकता है, तो हर कोई तैयारी कर सकता है।
जैन सर, आ, सर मैं अंकुश शर्मा दो हज़ार एक में आर्मी में एनरोल्ड हुआ था एज ए क्लर्क और 18 साल नौकरी करने का 2019 जनवरी में मैं रिटायरमेंट आया था। तब से लेकर मैं पढ़ाई कर रहा था। एक्चुअली मैं एम पी एस आई की तैयारी कर रहा था, बट एम पी एस आई नहीं आई, इसलिए दूसरी एग्ज़ाम भी लगातार लगा रहा। और अभी जो इस एग्ज़ाम दी थी मेरा 80 नंबर आए थे, 19 जनवरी फर्स्ट शिफ्ट था, फर्स्ट शिफ्ट था और मेरे 89 नंबर थे।
उन्नीस जनवरी फर्स्ट
लेकिन जब अभी नॉर्मलाइजेशन हुआ तो उसमें मेरे दो नंबर कम हुए और 87 नंबर आए हैं।
एट्टी सेवन नंबर, बहुत अच्छा।
और मेरी जो रैंक है उसमें जो दिखा रहा है उसमें मेरिट फर्स्ट दिखा रहा है।
जैसा कि हम इनका एडमिट कार्ड को देख पा रहे हैं, उसमें डी एफ लिखा है और मेरिट फर्स्ट लिखा है। तो जहाँ तक मैं समझता हूँ, मेरा जो जा, जानकारी उसके अकॉर्डिंग आप मध्य प्रदेश में फर्स्ट रैंक ही है आपकी। अंकुर बड़े संशय में थे और सोच रहे थे कि सर मुझे समझ में नहीं आ रहा कि ऐसा ना हो कि कोई और फर्स्ट रैंक हो, लेकिन जहाँ इनके एडमिट कार्ड के अंदर लिखा है फर्स्ट रैंक, तो आपकी फर्स्ट रैंक ही है। तो आपको बहुत बहुत बधाई। और आप थोड़ा बताना चाहेंगे, रोशनी डालना चाहेंगे आपकी कौन कौन सी एग्जाम और क्लियर हो गई है?
सर मैं 2019 में सीपीओ दिया था, जिसमें मैं फॉर्म में वेरिकोस की प्रॉब्लम दिखाई थी, एक्चुअली थी नहीं, तो वहाँ से आउट हुआ था और वहीं से मेरी जर्नी स्टार्ट है। सर 2020 का वापस मैंने सीपीओ दिया और C I S F sub inspector मुझे मिला हुआ है। और एन टी पी सी अभी जो अभी हुई है उसमें लेवल सिक्स मेरा अभी स्टेशन मास्टर भी मेरा चयन हो चुका है। और एम टी एस दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार बीस ये दोनों क्लियर है। और मैंने जो सी एच एस एल दिया उसमें भी क्वालिफाई किया हुआ है।
और और ये अभी जस्ट सबसे बड़ी जो मेरी एग्ज़ाम है एमपी की एमपी कांस्टेबल वो निकाली है सर।
जी, बहुत बधाई आपने जो स्टेशन मास्टर फाइनली अंकुर से मेरी बात हुई है, आपने सोचा है कि मैं स्टेशन मास्टर को ज्वाइन कर लूँगा।
जी सर जी सर। स्टेशन मास्टर ज्वाइन करूँगा सर।
ज्वाइन कर ले। यदि उसके पहले आपको MP police sub inspector देने का मौका मिलता है तो आप देंगे?
मैं बिल्कुल सर वेरी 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 अभी भी मैं ये कह रहा हूँ कि अभी एम पी एस I आती है तो मैं स्टेशन मास्टर छोड़ के एम पी एस I करूँगा सर।
और हमारी भी तहे दिल से ये, ये मतलब हमारी आपसे इच्छा गुजारिश है कि आप जो है स्टेशन मास्टर के बजाय आप एम पी एस I को फाइट करो और फ़र्स्ट रैंक पर लेके आए। ये अंकुर जो है हमारे ही ग्राउंड पे तैयारी करते थे, हमारे साथ तैयारी करते थे और इनका छोटे भाई और पूरे परिवार से मैं परिचित हूँ, तो बहुत अपनत्व है और मुझे बहुत खुशी है अंकुर का, जैसे मैंने सुना फ़र्स्ट रैंक है। तो अंकुर जी आप और कुछ संदेश देना चाहेंगे?
आ, सर मैं यही कहना चाहता हूँ पहले भी एक दो वीडियो में कहा कि अपने गुरु के ऊपर विश्वास रखो बस। मैंने वहाब सर के ऊपर अपने आप को छोड़ दिया था और आज आप सब मुकाम देख ही रहे हैं तो अपने गुरु के ऊपर भरोसा कीजिए बाकी सबके ऊपर छोड़ दो। जो वो होगा ऊपर वाला देखेगा और नीचे गुरु देखेंगे बस और कुछ नहीं सर। और मेहनत सबसे बड़ी बात है कोई आदमी बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं होता बहुत ज़्यादा होशियार नहीं होता। मैं भी कोई बहुत बड़ा वो नहीं था लेकिन एक चीज़ थी जो सर ने मुझे सिखाया कि हरदम कछुए की चाल में चलो बस लगे रहो रिज़ल्ट मत देखो क्या होगा बस लगे रहिए। और कछुआ भी एक दिन जीता था मुझे लगता था ये मज़ाक कर रहे हैं लेकिन मैं खुद अपने आप को देख रहा हूँ जब आर्मी से 2019 में आया था मुझे मैथ्स का एक सवाल नहीं आता था। धीरे धीरे करते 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 जिन लड़कों से सीखता था एक कंडीशन ये आई कि उन लड़कों को मैंने सिखाना शुरू कर दिया। और आज इस कंडीशन में आप लोग देख ही रहे हैं कि पाँच छः एग्ज़ाम निकल गई और आगे और भी एग्ज़ाम निकालने की कोशिश कर रहा हूँ और वापस का आशीर्वाद रहा तो मैं पक्का कुछ ना कुछ तो बनूँगा और आगे चल के।
जी बिल्कुल, और जैसा अंकुर ने कहा कि ये ट्वेल्थ पास करके आर्मी में क्लर्क की पोस्ट पर चले गए होंगे। ट्वेल्थ पास करने के बाद अट्ठारह साल इन्होंने नौकरी की है। नौकरी के बाद जब लौटे होंगे तो सभी जानते हैं कि जिस तरह से लोहे में जंग लग जाता है, दिमाग में भी जंग लग जाता है, लेकिन आपने इतनी बड़ी बड़ी एग्ज़ाम को क्लियर किया है, कहेंगे आपका जुनून और ये आर्मी का ही जुनून है जो किसी किसी भी कंडीशन में हार नहीं मानता है। और मैं बताना चाहूँगा, जैसा कि सभी जानते हैं कि आर्मी का जो टेन परसेंट कोटा है, आरक्षण है किसी भी नौकरी में, मध्य प्रदेश सरकार ने इस बार टेन परसेंट कोटा नहीं दिया था। हॉरिजॉन्टल ओवरऑल सामान्य कैटेगरी में अंकुर जी ने क्वालिफाई किया और इस तरह से इन्होंने पूरे मध्य प्रदेश में सिर्फ छः ही भूतपूर्व सैनिक थे, एक्समैन थे, जिन्होंने इसको एग्ज़ाम क्वालिफाई किया था।
जी सही
बाकी लोगों का हमें जानकारी नहीं है किन किन लोगों का फाइनली सिलेक्शन हो गया है। लेकिन मेरी सरकार से गुजारिश है कि ये जो सैनिक होते हैं अपना घर छोड़कर अपनी जान हथेली पर लेकर देश की सेवा करते हैं और पूरे परिवार से दूर रहते हैं। पंद्रह सोलह साल जब लौट के आते हैं तो एक ही इनको मन में रहता है कि हमें आरक्षण मिलेगा टेन परसेंट और हम वापस से अपने परिवार के नज़दीक रहकर फिर से देश की सेवा कर सकेंगे। लेकिन वो अधिकार सरकार ने छीना, दस परसेंट आरक्षण इनको नहीं दिया। गुजारिश करता हूँ कि फिर से इस पर मंथन किया जाए। यदि त्रुटिवश हुआ है, गलती से आपसे ऐसा हुआ है कि गलती से आप आरक्षण नहीं दे पाए, आपसे गलती हुई तो उसको स्वीकार करें। और जिन जिन भूतपूर्व सैनिकों का फिजिकल नहीं लिया आपने, क्या करना है आपको? आप सरकार में हैं, 600 पोस्ट बनती है आपकी, 10% आरक्षण के साथ में 600 पोस्ट बनती है। 600 पोस्ट क्रिएट करें और जिन लोगों का अच्छे मार्क्स उनको फिजिकल के लिए बुलवाया जाए और फिर इनको रखा जाए, क्योंकि अगर जो आप इस तरह से करेंगे तो सैनिक क्या सोचेगा सरकार के विषय में, तो बड़ा अन्याय हुआ है। और आप क्या कहना चाहेंगे अंकुर जी इस पे?
हाँ सर, मैं यही कहना चाहता हूँ कि सेंट्रल गवर्नमेंट टेन परसेंट दे रखा है, मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने भी दस टेन परसेंट दे रखा है और अभी तक की जितनी भी वैकेंसी है सभी में ये लागू रहा, लेकिन पता नहीं इसी भर्ती में ये किया गया, काफ़ी लोग इससे हताश हुए हैं। तो मैं सरकार से गुजारिश करना चाहता हूँ कि कृपया करके वो जो दस परसेंट आरक्षण है उसे बहाल करें और आगे की जो भी भर्तियाँ हैं उन पे वही रोस्टर लागू करें। और क्योंकि सैनिकों को सरकार से बहुत आस रहती है और कृपया करके यदि सरकार से मेरी गुजारिश है कि वो अपने जो रवैया जो पिछला वाला था उसे ही चले, ताकि हम लोगों को भी, हम लोग देश सेवा करके आए हैं तो हमारा भी हौसला अफजाई होता है। बस मैं यही कहना चाहता हूँ कि जो टेन परसेंट का जो आरक्षण है उसे दिया जाए।
टेन परसेंट आरक्षण दे दिया जाना चाहिए और आगे भी लागू होगा। इस बार त्रुटि बस गलती स्वीकार नहीं कर रहे हैं अधिकारी लोग, गलती स्वीकार कर लें और इस कोर्ट कचहरी के मसले से यदि सैनिकों को बचाया जाए, क्योंकि अभी कई सैनिकों ने जो है कोर्ट में केस लगा रखा है, वो उस तारीखों पे जाते हैं। तो मेरा ये गुजारिश है कि इस केस को यहीं ख़त्म करके इनको आरक्षण दे दिया जाए और 600 पोस्ट के लिए फिर से फिजिकल करवा लिया जाए। कोई बड़ा काम नहीं सरकार के लिए, छः छः सौ पोस्ट क्रिएट करना कैबिनेट में बड़ी बात नहीं है, वो कर सकते हैं। और अंकुर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप जो है यहाँ पर अभी इस वक्त ग्राउंड पर आए और आपने जो इतनी अच्छी बातें बताई, और हमारी तहे दिल से यही गुजारिश है कि आप अच्छी तैयारी करें एग्ज़ाम सब इंस्पेक्टर की, और यही हमारे आसपास ही सब इंस्पेक्टर बनकर रहे।
थैंक यू सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।
जी जय हिंद। और कुछ बोलना चाहेंगे?
नहीं सर, बस यही है कि आपका आशीर्वाद मुझ पर बना रहे, मैं पक्का ऐसा ही बनूंगा सर।
देखिए अंकुर जी जो है मे, मेरे हम उम्र हैं और उसमें देखा जाए तो ओहदे में भी एक भूतपूर्व सैनिक है, तो मेरे लिए सम्माननीय है। मैं दुआएं करूंगा आपके लिए कि आप बिल्कुल ज़िंदगी में बहुत अच्छी पोस्ट पर जाएं।
Thank you sir.
जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद।